Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd 1ST SEMESTER या BED फर्स्ट ईयर में जो आपका सब्जेक्ट है साइकोलॉजी का, जिसको हम शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के नाम से जानते हैं, Psychological Perspective of Education के नाम से जानते हैं। इस सब्जेक्ट में यानी कि साइकोलॉजी के सब्जेक्ट में जो आपका टॉपिक है व्यक्तित्व। अगर मैं बात करूं कानपुर यूनिवर्सिटी BED 1ST SEMESTER की, तो यहाँ पे आपकी, आपकी ये यूनिट नंबर 4 रहने वाली है। ओके, इससे पहले 3 यूनिट विधिवत तरीके से कंप्लीट हो चुकी हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां से सभी क्लासेस को सीरियल वाइज आप देख सकते हैं। तो आज हम व्यक्तित्व को समझेंगे, व्यक्तित्व का अर्थ क्या होता है, स्वरूप क्या होता है, निर्धारक क्या होते हैं। आइए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका BED का, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है ही। आपके जितने भी टीचिंग एग्जाम्स हैं, चाहे वो टेट हो, सी टेट हो, सुपर टेट हो, Personality बहुत पूछा जाता है। आइए समझते हैं। देखिए, सामान्यतः व्यक्तित्व का अर्थ व्यक्ति के बाहरी गुणों से लगाया जाता है, यानी कि हम व्यक्ति के बाहरी गुणों को देख करके, उसके बाहरी हाव भाव को देख करके, चेहरे की मासूमियत देख करके समझ लेते हैं कि ये इंसान कैसा है। ठीक है, यानी कि चेहरे से ही कुछ लोग ऐसा अंदाजा लगा लेते हैं कि ये इस तरीके का व्यक्ति है। हम व्यक्ति के किसी एक गुण को उसके व्यक्तित्व की संज्ञा दे देते हैं। हमने कोई एक क्वालिटी व्यक्ति के अंदर देखी और हमने कह दिया अरे बहुत अच्छा, बहुत भला इंसान है, बहुत बढ़िया आदमी है, है ना। व्यक्ति का कोई एक शील गुण जो हमें प्रभावित करता है, कोई ऐसी क्वालिटी जो हमें बहुत अपनी तरफ आकर्षित कर लेती है, कोई ऐसी क्वालिटी व्यक्ति के अंदर हमने देखी जिसकी वजह से हम उस पर मोहित हो गए और मतलब हम उसके मित्र बन गए, उसको हमने अपना मित्र बना लिया बहुत जल्दी और उसको हमने डिफाइन कर दिया बहुत अच्छा व्यक्ति है। उसी के आधार पर हम व्यक्ति के व्यक्तित्व को डिफाइन करते हैं। अक्सर जिस व्यक्ति का शारीरिक गठन, बाहरी रूप रंग आकर्षक होता है, अच्छी Personality है, देखने में बढ़िया है, सुंदर है, है ना, उसे अच्छे व्यक्तित्व का स्वामी मान बैठते हैं कि ये व्यक्ति बहुत अच्छा होगा, बढ़िया बॉडी है, बढ़िया शरीर है, एकदम गोरा चिट्टा है, स्मार्ट बंदा है। ठीक है, तो उसको हम मान लेते हैं कि इसकी Personality बहुत अच्छी है, व्यक्ति अच्छा है। परंतु व्यक्ति के किसी एक शील गुण या एक व्यवहार को देखकर उसके व्यक्तित्व को डिफाइन करना उचित नहीं है। एक गुण के आधार पर हम किसी को कैसे अच्छा बोल सकते हैं, किसी के शकल को देख करके हम कैसे उसको अच्छा बोल सकते हैं, है ना। निसंदेह ये गुण एक अच्छे व्यक्तित्व के लक्षण हैं, परंतु ये व्यक्ति के व्यक्तित्व का एक पक्ष मात्र होते हैं। व्यक्तित्व उसके समग्र गुणों की अभिव्यक्ति है। ये, ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। व्यक्तित्व क्या है, Personality क्या है। देखिए, Personality के अंतर्गत व्यक्ति के आंतरिक, बाहरी हर तरीके के गुणों का समावेश होता है। हर तरीके के गुणों का जब समावेश होता है तो समग्र रूप से जो व्यक्ति निकल करके आता है उसे हम कहते हैं कि ये व्यक्ति अच्छा है, और फिर उसे हम डिफाइन कर सकते हैं कि ये व्यक्ति बुरा है। व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति व्यक्ति के आचार, विचार, व्यवहार और उसकी गतिविधियों के द्वारा होती है।
अब आइए समझते हैं प्रॉपर तरीके से आखिर मीनिंग क्या है Personality की। व्यक्तित्व तो अंग्रेजी शब्द Personality का हिंदी अनुवाद है, जो लैटिन शब्द पर्सोना से बना है, ओके, जिसका अर्थ मुखौटा या मास्क होता है, जिसे प्राचीन ग्रीक में नाटक के कलाकार पात्र की भूमिका के अकॉर्डिंग पहनकर अपनी भूमिका निभाते थे। कहने का मतलब है अगर हम अंग्रेजी शब्द Personality की बात करें तो इसका हिंदी अनुवाद है व्यक्तित्व। जो हमारा शब्द कहाँ से लिया गया है? पर्सोना से। ओके, पर्सोना से बना है। पर्सोना का मतलब क्या होता है? मुखौटा, यानी कि जिसको हम मास्क कहते हैं। और पहले इसको ग्रीक भाषा में नाटक के जो कलाकार हुआ करते थे वो जिस कैरेक्टर का रोल प्ले करते थे उसी का नकाब पहन लेते थे, उसी का मास्क पहन लेते थे, उसी का मुखौटा लगा लेते थे और उसका कैरेक्टर प्ले करते थे। फिर हम उसको उसी की संज्ञा दे देते थे कि ये है ना, उसी का व्यक्तित्व तो हम निर्धारित कर देते थे उसी के अकॉर्डिंग जिसका वो अभिनय कर रहे हैं, जिस कैरेक्टर का। जिस कलाकार की जैसी भूमिका होती थी वह उसी प्रकार का मुखौटा पहनता था। इस प्रकार व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्धारण उसके बाहरी गुणों के आधार पर हो जाता था, परंतु इस अर्थ को मान्यता नहीं मिल सकी, है ना, कि भाई आप किसी को बाहरी रूप रंग देख करके और कैसे उसके व्यक्तित्व को निर्धारित कर सकते हैं। मनोवैज्ञानिकों ने इसको इसलिए सही नहीं माना क्योंकि इसमें व्यक्ति की जो असली चेहरा है वो तो छिपा ही रहता है, नकली चेहरा सामने आता है, उसी को हम डिफाइन कर देते हैं, इसीलिए इसको नकार दिया गया। इस तरी-, इस तरीके से मनोवैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग व्यक्ति के आंतरिक और बाहरी जितनी भी विशेषताएं, योग्यताएं होती हैं उन सब का समन्वित रूप व्यक्तित्व होता है। प्रत्येक व्यक्ति का व्यक्तित्व हर एक दूसरे से भिन्न होता है। जो कुछ भी व्यक्ति करता है वह सब उसका व्यक्तित्व ही है। व्यक्तित्व ही व्यक्ति की पहचान है और व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार से ही बनता है। जैसा जिसका व्यवहार उसका व्यक्तित्व उसी तरीके का निर्धारित हो जाता है। और यहाँ पे वुड्सवर्थ के अकॉर्डिंग क्या है कहा गया है, वुड्स वुड्सवर्थ के अनुसार व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार की एक समग्र विशेषता होती है। वैलेंटाइन कहते हैं व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का एक योग है। बोरिंग के अकॉर्डिंग व्यक्तित्व व्यक्ति का अपने वातावरण के साथ अपूर्व और स्थायी समायोजन होता है। ये डेफिनेशंस हैं जो आपको जरूर रट लेनी होंगी। तो आपने समझा व्यक्तित्व का अर्थ क्या होता है, ठीक है, इसकी परिभाषाओं को समझा। अब देखिए व्यक्तित्व के तत्व या फिर इसकी विशेषताएं क्या हैं, characteristics and elements of personality. व्यक्तित्व के लक्षणों का निर्माण व्यक्ति में पाए जाने वाले निम्नलिखित तत्वों के आधार पर होता है। कैसे?
उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप BED 1ST SEMESTER के छात्र हैं और आप कानपुर यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं तो आपके लिए हमारा पेड कंटेंट अवेलेबल है। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड कंप्लीट नोट्स आपको Whatsapp पे प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, जिसमें आपको फुल टॉपिक वाइज कंटेंट मिल जाता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स का कलेक्शन मिल जाता है एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन भी आपको मिल जाता है। उसके लिए आप हमें इस नंबर पे Whatsapp मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। ठीक है, आइए आते हैं टॉपिक पे। अब जैसा कि यहाँ पे बताया कि व्यक्तित्व के जो लक्षण होते हैं उनका निर्माण कैसा होता है, उनका निर्माण जो है वो व्यक्ति में जो तत्व पाए जाते हैं उनके आधार पर होता है। जैसे पहला है आत्मचेतन, जिसको सेल्फ कॉन्शियसनेस कहेंगे। क्या कहेंगे? Self consciousness. व्यक्ति की क्रियाशीलता का आधार क्या है? चेतना है। इस गुण के कारण ही उसमें अहम भाव, सफलता, असफलता, आत्मबोध, ये सब चीज़ें हो पाती हैं। सोशिएबिलिटी की अगर बात करें, सामाजिकता की, व्यक्ति बाहरी वातावरण और उत्तेजना के आधार पर ही क्रिया प्रतिक्रिया करता है। ठीक है, जैसा बाहरी वातावरण होता है उसी के आधार पर वो क्रिया प्रतिक्रिया करता है। सामाजिक संपर्क में व्यक्तित्व का विकास होता है। जब वो समाज के साथ संपर्क करता है, समाज के साथ अंतःक्रिया करता है, तभी उसका व्यक्तित्व उभर करके आता है और सामाजिक व्यवहार को देखकर उसके व्यक्तित्व का मूल्यांकन भी हो पाता है। समन्वय या सामंजस्यता की अगर बात करें, एडजस्टेबिलिटी की, व्यक्तित्व के, अ, समुचित विकास के लिए पर्यावरण से समन्वय होना आवश्यक है। यदि व्यक्ति का समुचित विकास होना है तो जब तक उसको प्रॉपर तरीके से एटमॉस्फेयर नहीं मिलेगा, जब तक वो पर्यावरण के साथ अपने आप को एडजस्ट नहीं करेगा, सामंजस्य नहीं स्थापित करेगा, तब तक उसका पूरी तरीके से व्यक्तित्व का, अ, डेवलपमेंट नहीं हो सकता है। सामंजस्य के कारण ही उसके व्यवहार में परिवर्तन भी आता है। जिस प्रकार के एटमॉस्फेयर में रहेगा उसी तरीके का व्यवहार भी उसका हो जाएगा। साधन पूर्णता या युक्ति पूर्णता, जिसको हम रिसोर्सफुलनेस कहते हैं, व्यक्ति अपनी नैसर्गिक प्रवृत्तियों एवं आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विभिन्न साधन या युक्ति ढूंढता है, तरीके ढूंढता है। इनकी पूर्ति के अनुभव से उसमें कुछ विशेष रुचियां, प्रवृत्तियां, इच्छाएं या गुण अर्जित होते रहते हैं जो उसके व्यक्तित्व के लक्षणों का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है जिसको हम इंटीग्रेशन कहते हैं, यानी कि एकीकरण। व्यक्तित्व का कोई भी तत्व, शारीरिक हो चाहे मानसिक हो, नैतिक हो या सामाजिक हो या फिर संवेगात्मक हो, अकेले कार्य नहीं करता। किसी भी, देखिए, व्यक्तित्व का कोई भी एक तत्व अकेले काम नहीं करता। देखिए, शारीरिक, मानसिक, नैतिक, सामाजिक, संवेगात्मक, ये सभी तत्व मिलकर के एक साथ में काम करते हैं। इसी को इंटीग्रेशन कहा जाता है। विकास की निरंतरता, जिसको डेवलपमेंट कंटिन्यूटी कहते हैं। व्यक्तित्व स्थिर नहीं रहता, किसी भी व्यक्ति का व्यक्तित्व जो है वो हमेशा स्टेबल नहीं रहता है।
इसके विकास में स्थिरता नहीं आती है। ठीक है, व्यक्तित्व के स्वरूप में परिस्थितियां, कार्यों और अनुभवों के अनुसार परिवर्तन होता रहता है। जैसे जो भी आपका Personality है, जो भी आपका व्यक्तित्व है, उसमें जिस तरीके का आपको कार्य का अनुभव होता रहेगा, आपके कार्य में बदलाव आए, आपको एक्सपीरियंस होता रहेगा, तो जाहिर सी बात है आपका काम करने का ढंग, तरीका, बोलचाल, उसमें चेंजेस आएंगे। जैसे जैसे आपका अधिगम होता चला जाएगा, लर्निंग होती चली जाएगी, आपका बिहेवियर चेंज होता चला जाएगा। ठीक है, तो इसमें परिवर्तन होता रहता है। मनोशारीरिक संगठन, साइकोफिजिकल ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करें तो व्यक्तित्व केवल शारीरिक बनावट, रंग रूप एवं सौंदर्य का घोतक नहीं है, अपितु इसमें मानसिक गुणों का भी समावेश होता है। अतः व्यक्ति शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार के कारकों का एक समन्वित संगठन होता है। ओके, तो ये जो हम समझ रहे थे, ये समझ रहे थे कि व्यक्तित्व के तत्व और विशेषताएं क्या होती हैं। ठीक है, तत्व पूछे या विशेषताएं आपको ये लिख देना है। अब व्यक्तित्व का अगर मापन की बात करें, मेजरमेंट ऑफ Personality, कैसे हम किसी के व्यक्तित्व को माप पाते हैं। व्यक्तित्व के मापन से तात्पर्य है व्यक्ति के उन गुणों या विशेषताओं का मापन करना जो उसे समाज में समायोजित होकर रहने में सहायता करते हैं। व्यक्ति के वो गुण, वो विशेषताएं जिनका मापन करना और यानी कि जिनके माध्यम से वो समाज के साथ समायोजन समायोजन कर पाता है, समाज के साथ एडजस्ट करके रह पाता है। अन्य शब्दों में बात करें तो व्यक्तित्व के मापन से तात्पर्य है व्यक्तित्व के शील गुणों के बारे में पता लगा करके ये निश्चित करना होता है कि कहाँ तक वे संगठित यानी कि ऑर्गेनाइज्ड हैं और कहाँ तक वो डिसऑर्गेनाइज्ड हैं। किसी भी व्यक्ति के भिन्न भिन्न शील गुण जब आपस में संगठित होते हैं, जब आपस में मिल जाते हैं, एक साथ इंटीग्रेट होते हैं, तो इससे व्यक्ति का व्यवहार सामान्य होता है। परंतु यदि उसके शील गुण विसंगठित यानी डिसऑर्गेनाइज्ड होते हैं तो व्यक्ति का व्यवहार जो है वो असामान्य हो जाता है। व्यक्तित्व क्या लिखा है, व्यक्तित्व मापन बालकों की उन क्षमताओं, योग्यताओं, अभियोग्यताओं, स्नायुमंडल संबंधी व्यवहारों और मनोशारीरिक शील गुणों का मापन करना होता है जो उनके व्यक्तिगत और सामाजिक विकास के साथ उसके सर्वांगीण भौतिक विकास के लिए उपयोगी हैं और समाज में अनुकूलन स्थापित करने में उनकी सहायता भी करते हैं। व्यक्तित्व के मापन के चार मुख्य उद्देश्य होते हैं। पहला है व्यक्तित्व को समझना, इसीलिए तो उसका मापन किया जाता है कि हम किसी भी किसी के भी व्यक्तित्व को समझ पाएँ, उसके बारे में भविष्यवाणी कर पाएँ। जब आप समझ जाएंगे तो आप उसके बारे में भविष्यवाणी भी कर पाएंगे। यदि आवश्यक है तो उसमें कुछ चेंजेस लाना, व्यक्ति की समस्याओं को जानने और उनको दूर करने के लिए व्यक्तित्व का मापन आवश्यक है। ठीक है, व्यक्तित्व मापन की कुछ विधियां होती हैं जिनके माध्यम से हम किसी की Personality को मेजर मेजर कर सकते हैं। देखिए, मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व मापन की मुख्य चार विधियां बताई हैं। एक तो व्यक्तिगत है, दूसरी वस्तुनिष्ठ है, प्रक्षेपण है और मनोविश्लेषणात्मक विधि है। ओके, अब इसमें पहले आती है आत्मनिष्ठ या व्यक्तिगत विधि, जिसको हम सब्जेक्टिव मेथड कहते हैं। आत्मनिष्ठ विधि के चार प्रकार हैं। पहला है व्यक्ति इतिहास विधि। व्यक्ति इतिहास विधि क्या होती है? इसे जीवन इतिहास विधि भी कहते हैं। इस विधि का प्रयोग प्राचीन यूनानी दार्शनिकों के समय से चला आ रहा है। आधुनिक काल में शिक्षा के क्षेत्र में इस विधि का प्रयोग अपराधी बालकों और व्यक्तियों को समझने के लिए किया जाता है। ध्यान दीजिए, जो व्यक्ति इतिहास विधि है, इसका मतलब ये है कि जो भी व्यक्ति है उसका पीछे हिस्ट्री क्या है, उसका पीछे का इतिहास क्या है। ठीक है, अगर कोई बालक अपराधी बना तो क्यों बना, उसकी जड़ क्या है, है ना, किस तरीके के समाज में वो रहता था, कैसा उसका एटमॉस्फेयर था, उसके संगी साथी कैसे थे, ठीक है, पूरा इतिहास उसका खोजा जाता है। इसीलिए ये व्यक्ति इतिहास विधि है जिसमें क्या होता है कि इसका प्रयोग अपराधी बालक और व्यक्ति को समझने के लिए किया जाता है। ठीक है, इस विधि के द्वारा निम्न सूचनाओं को एकत्र किया जाता है, जैसे व्यक्ति के सामाजिक संबंध कैसे हैं, व्यक्तिगत भिन्नताएं, दूसरों के साथ उसका समायोजन कैसा है, व्यक्ति की आदतें कैसी हैं, उसका इंटरेस्ट किन चीज़ों में है, उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, शारीरिक विशेषताएं क्या हैं। दूसरी है आत्मकथा विधि। आत्मकथा जो विधि होती है इसका तात्पर्य है अपना इतिहास स्वयं लिखना। क्या इसका मतलब होता है? अपना इतिहास स्वयं लिखना। इस विधि में विद्यार्थी को स्वतंत्र रूप से अपनी आत्मकथा लिखनी होती है। ठीक है, परीक्षक लिखी गई बातों का विश्लेषण करके उसके व्यक्तित्व संबंधी तथ्यों की जानकारी भी प्राप्त करता है। इसके बाद तीन नंबर पे आता है हमारा प्रश्नावली विधि। प्रश्नावली विधि क्या है कि इस विधि में जो परीक्षक होता है व्यक्ति के जिन गुणों का मापन करना चाहता है उससे संबंधित छोटे-छोटे प्रश्नों की एक सूची बना लेता है। ठीक है, एक लिस्ट तैयार कर लेता है। जिस तरीके के गुणों को हमें जानना है, हमें मापन करना है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस तैयार कर लिए जाते हैं। विद्यार्थी उनका उत्तर हाँ या ना में दे देता है। इसे परिसूची विधि भी कहा गया है। साक्षात्कार विधि आती है। व्यक्तित्व मापन में साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू का प्रयोग सर्वाधिक होता है। साक्षात्कार में भेंटकर्ता जो इंटरव्यूअर है, जो इंटरव्यू देने आया है, उस व्यक्ति से आमने सामने की परिस्थिति में कुछ प्रश्नों को पूछकर आवश्यक सूचनाएं प्राप्त करता है। ओके, और उनके द्वारा की गई प्रतिक्रियाओं का परीक्षण करके, उसको ऑब्जर्व करके व्यक्ति की व्यक्तित्व संबंधी विशेषताओं को समझने का प्रयास भी करता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो विधि है ये आत्मनिष्ठ या व्यक्तिगत विधि होती है जिसके चार प्रकार होते हैं। अब इसके बाद सेकंड नंबर पे हमारी वस्तुनिष्ठ विधियां, जिसको ऑब्जेक्टिव मेथड्स कहते हैं।
इसमें एक तो आती है निरीक्षण विधि। इस विधि में परीक्षक बालक के व्यवहार एवं आचरण का विभिन्न वातावरण में अवलोकन करता है। इस विधि में बालक को ये ज्ञात नहीं होने दिया जाता कि उसका अवलोकन या निरीक्षण किया जा रहा है। ध्यान दीजिए, इस विधि में क्या है, बालक को ये ज्ञात नहीं होने दिया जाता है कि उसका ऑब्जर्वेशन या उसका निरीक्षण किया जा रहा है। इसमें बालक के बौद्धिक एवं संवेगात्मक विकास, रुचि, आदतें आदि का निरीक्षण किया जाता है। थॉर्नडाइक और जर्सील्ड ने अपने अध्ययनों में सबसे पहले इस विधि का प्रयोग किया है। ठीक है, इसके बाद आती है शारीरिक विधि। इस विधि में शारीरिक लक्षणों के आधार पर व्यक्ति का मूल्यांकन किया जाता है। शारीरिक लक्षणों के आधार पर तो मनोचिकित्सक इस विधि का प्रयोग करते हैं। व्यक्तित्व का अध्ययन करने के लिए एक मुख्य तत्व संवेग है। इन संवेगों का अध्ययन करने के लिए शारीरिक विधि का ही सहारा लिया जाता है। व्यक्ति की शारीरिक क्रियाओं के द्वारा उसकी मानसिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। शारीरिक क्रियाओं के द्वारा उसकी जो मानसिक क्रियाएं हैं उनका अध्ययन किया जाता है। शारीरिक क्रियाओं के अंतर्गत निम्न क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, जैसे हृदय की धड़कन एवं रक्तचाप, ब्लड प्रेशर का मेजरमेंट हो गया, नाड़ी की गति हो गई, श्वास क्रिया का मापन और त्वचा अनुक्रिया का मापन हो गया। इसके बाद नेक्स्ट आती है हमारी प्रक्षेपण विधियां, जिसको प्रोजेक्टिव मेथड्स कहा जाता है। जो प्रक्षेपण विधि है, इस विधि के जन्मदाता कौन है? फ्रैंक। उनके अनुसार एक प्रक्षेपण विधि में इस प्रकार तैयार की गई या चयन की गई परिस्थिति का प्रस्तुतिकरण रहता है, जिसका संबंध जो प्रयोज्य जो विद्यार्थी होता है उसके व्यक्तित्व से होता है। प्रक्षेपण विधि द्वारा व्यक्ति के अंदर छिपी हुई प्रवृत्तियों का पता लगाया जा सकता है। किसी एक वस्तु के प्रति हर एक व्यक्ति की राय अलग-अलग होती है, हम आप सब जानते हैं। किसी चीज़ को लेकर के हमारा पॉइंट ऑफ व्यू अलग है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू अलग है। आप उस चीज़ को किसी और नज़रिए से देख रहे हैं, हम किसी और नज़रिए से देख रहे हैं। ठीक है, हो सकता है हमारे विचार नकारात्मक हो, आपके विचार सकारात्मक हों। प्रक्षेपी विधियों के माध्यम से व्यक्ति के अचेतन मन में छिपी दमित इच्छाओं और उन व्यवहारों का अध्ययन किया जा सकता है। प्रक्षेपण विधि की विशेषताएं क्या हैं? देखिए, प्रक्षेपण विधि की विशेषताएं हैं, ये विधियां व्यक्ति के पूर्ण व्यक्तित्व का मूल्यांकन करती हैं, उसके अंशों का नहीं करती। अन्य विधियों की अपेक्षा इन विधियों की विश्वसनीयता और वैधता उच्च होती है। इन विधियों में प्रयोगकर्ता का हस्तक्षेप बहुत कम होता है। इन विधियों के द्वारा व्यक्ति के अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है और ये विधियां सामान्य और असामान्य दोनों प्रकार के व्यक्तियों पर बराबर उपयोगी होती हैं। ठीक है, इसके बाद बात आती है जो हमारी मनोविश्लेषणात्मक विधियां होती हैं, जिनको हम साइको एनालिटिक मेथड्स कहते हैं।
मनोविश्लेषण पद्धति का स्वरूप फ्रायड ने विकसित किया है। किसने? फ्रायड ने। ये विधि जो है वो व्यक्तित्व की असमानताओं और मानसिक रोगों का पता लगाती है। इससे व्यक्ति की आशाओं, चिंताओं और महत्वाकांक्षाओं का पता लगता है। मनोविश्लेषणात्मक विधि दो प्रकार की होती है, स्वतंत्र साहचर्य जिसको फ्री एसोसिएशन कहते हैं, स्वप्न विश्लेषण जिसको ड्रीम एनालिसिस कहते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने समझा कि व्यक्तित्व क्या होता है, अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं, स्वरूप, ठीक है, और फिर व्यक्तित्व के मापन की जो विधियां होती हैं उनको भी हमने समझा। अब जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उस वो आपकी साइकोलॉजी की आखिरी क्लास रहेगी, क्योंकि उसमें मानसिक स्वास्थ्य या स्वास्थ्य विज्ञान को समझ करके और साइकोलॉजी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। इससे पहले जितने भी क्लासेस आपको कराई गई हैं साइकोलॉजी पूरी कंप्लीट करा दी गई है। प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ आप सीक्वेंस से क्लास नंबर वन से सभी क्लासेस को देख सकते हैं। ओके, कंटेंट के लिए जो नंबर दिया गया है यहाँ पे आप हमें Whatsapp मैसेज के माध्यम से नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, ध्यान रहे नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से कोई भी कॉपी, किताब, क्वेश्चन बैंक, मॉडल पेपर कुछ भी पढ़ने या खरीदने की आवश्यकता नहीं रह जाती।